आज का जो वीडियो होने वाला है वो L29 3D motor driver IC के बारे में और उसके circuit diagram और pin diagram के बारे में होने वाला है पिछले जो मैंने वीडियो डाले है वो Arduino tutorial part 6 तक डाल चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा तो मैं description में link डाल दूँगा और मैंने voice control home automation भी बनाया हुआ है उसमें अप नहीं देखा तो मैं डाल दूँगा link उसमें आप जाकर डेल सकते हैं और i button पर भी डाल दूँगा तो आज का वीडियो होने वाला है वो है L293D motor driver IC के diagram के बारे में और use के बारे में स्वाइए शुरू करते हैं आप देख सकते हैं यह है L293D motor driver IC के सर की pin diagram यहां पर आप देख सकते हैं L293D motor driver IC है मैं बता दो पर इसका use so IC IC का use motor को चलाने के लिए किया जाता है जिसे कि आप गारी को चलाने के लिए ड्राइवर यूज करते हैं वैसे मोटर को चलाने के लिए एक IC का यूज़ किया जाता है तो यह एक टाइप का IC है L293D Motor Driver नाम है इसका तो इसको सीज़े Motor Driver नहीं बोला जाता है और इस तरह के और भी बहुत सारे IC जाते हैं जो कि Motor को चलाने के लिए यूज़ किया जाते हैं तो यह जो एक IC है यह है आपका IC देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है L293D देख सकते हैं यहाँ पे L293D लिखा हुआ है और मैं बता दूँ अपकी PINs को कैसे काउंट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना लोग पिंस को गलती जोड़ देने के कारण वो काम नहीं करती है तो मैं बताना चाहता हूँ कि पिंस को कैसे काउंट करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कट सेक्षन यहाँ पर दी हुई है होती है करते हैं इस के इसॉंट की दिखा दौट अब तो इस में आज विर्वो देख सकते हैं कैसे क्रिट एक साउड करके आनल इस साइड में एक डॉट है इस यह मतलब होता है वह यहाँ से का कउंट्इंग होग ठीक है हूँ इसमें 16 पीन होती है, 16 पीन होती है, इसको count करने का यहां से सुरू करते हैं, जहां से dot है, वहां से मैं counting सुरू करोंगा, सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और just right से आके नीचे से सुरू करते हैं, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, कितना लोग ऐसे count कर लेते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और यहां से 9 count करते हैं, सो यह गलत हो जाएगा, सो आपके IC खराब भी हो सकती है, सो आपको यहां से counting करने होगी, 8 के बाद 9 यहां पे होग और 16 यहां पे होगी, ठीक है, सो मैं आपको बता दूँ फिर से कि क्या क्या इसका पिंस के बारे में, सो पिंस देख सकते हैं, आपको यहां से 1 से लेके 8 तक यहां पे होती है, फिर मैं आपको 9 होती है, फिर यहां पे 16 होती है, ठीक है, तो अब मैं बता दूँ कि सारे पिं है so one or nine is a enable pin का use किया जाता है so मैं बताऊं कि enable pin क्या है so आज़े मैं आप अगर Arduino project यूज़ कर रहे है और साहत में उसका motor का use कर रहे है तभी तभी आईसी यूज़ करेंगे और आपको motor का rpm कम या ज्यादा करना है आप इस दो pin का आप यूज़ करेंगे इस दोनी व्यूज़ का यूज़ यूज़ यह है कि आप इसको rpm घटा बढ़ा सकते है motor के ठीक है फिर second pin जो input होता है input वो second pin होती है और यहाँ पर आप देख सकते है seven so seven और two यह दोनों input pins होती है और just आप right side में हाएंगे input four और input three so यहाँ पर चारप inputs यूज़ किया जाते है so input आज़े इसलिए यूज़ किया जाता है कि जैसे कि आप कोई आपको ऐसे यूज़ करना है कि कोई object detect हुआ या कोई value detect हुई so input यह input करेगा input लेगा और फिर output देगा इसको motor को आगे वढ़ने के लिए ठीक है so इसके लिए यूज़ किया जाता है और यहाँ आप आप देख सकते है pin number three पे output है और pin number six पे output two है so इन दोनों pin पे हम लोग motor का use करते है एक motor का जो कि एक positive यहाँ पर लगेगा या negative यहाँ पर लगेगा या negative यहाँ पर यहाँ पर पॉस्टिव यहाँ पर so pin motor के दो pins होता है positive negative आप जैसे भी attach करेंगे clockwise होगी है anti clockwise होगी ठीक है वैसे यहाँ पर भी देख सकते है यह output 4 है और यहाँ पर output 3 है तो यह दोनों motors के लिए एक single motor के लिए दो pins attach किये जाते हैं ठीक है so यह है यहाँ यहाँ दो motor और चार sensors use कर सकते हैं ठीक है अब मैं बताओं तो यहाँ पर VCC2 देख रहे हैं और VCC1 देख रहे हैं so यह जो दोनों है यहाँ पर power देनी होती है VCC की power मतलब positive volt देनी होती है so यहाँ पर आप देख सकते है 8 पर आपको directly 9 volt देनी होती है और 9, 1, 16 पर 5 volt देनी होती है 9, 1, 16 पर अगर आप रहे हैं यूज नहीं कर रहे हैं enable pin का so 1, 9 और 16 pin पर positive देनी होती है ठीक है और जो जटी होती है 2, 5, 12, 13, 2, 5, 12, 13 pin जो होती है देख सकते हैं यहाँ पर 12, 13 और 4, 5 यहाँ पर आपको ground देनी होती है याँ आप इन 4 को pin को एक साज attach करके आप ground दे सकते हैं ठीक है और आपको 16 पर 5 volt देनी है इस पर 5, sorry 16 पर 5 volt देनी है और यह 8 volt इस पर 9, sorry 9 volt देनी होती है ठीक है यह है इसका diagram और मैं आपको दिखा दूँ यह होती है IC ठीक है यह कुछ इस तरीके के दिखती है ठीक है मैं focus कर दूँ एक बार यह होती है इस तरह की IC दिखती है जो मैं अगला project होगा मैं इसी पर बनाने वाला हूँ इसमें मैं ऐसे यूज़ करूँगा line falling robot और object following robot without microcontroller सुमें मैं idno का यूज़ नहीं करूँगा तो दोनों का project सेमी है बस केवाल थोरी से की change है उससे आप यूज़ करके ऐसा line falling robot बना सकते हैं और object following robot भी बना सकते हैं ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में line falling robot project के साथ सो बिलते हैं goodbye see you again next video और be safe bye bye